हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा। एस्ट्रो के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए, वैदिक ज्योतिष में Rahu Ketu को उपछाया और पापी ग्रह की संज्ञा दी गई है। यही वजह है कि लोग राहु-केतु के नाम से घबराते हैं। Rahu-Ketu दोष किसी जातक की कुंडली में हो तो उसे जीवन भर कई कष्टों का सामना करना पड़ता है। घर में पैसों की तंगी छा जाती है, जिससे आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है। करियर में असफलता का सामना करना पड़ता है। घर में सदस्यों के साथ मनमुटाव की स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है। हालांकि कुंडली में राहु दोष हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। इसके लिए ज्योतिष शास्त्र में कई तरह के उपाय बताए गए हैं। चंदन को लेकर एक उपाय है, नहाने के पानी में चंदन का पाउडर डालकर स्नान करने से कुंडली में राहु के दोष खत्म हो जाते हैं। इस उपाय को लगातार तीन महीने तक कर सकते हैं, इससे फायदा मिलेगा और सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी। हनुमान जी और भगवान शंकर की पूजा करने से राहु और केतु परेशान नहीं करते हैं। ऐसे में अगर Rahu-Ketu दोष से आप परेशान हैं तो हर दिन शिव सहस्त्र नाम और हनुमान सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। राहु दोष से मुक्ति चाहते हैं तो चांदी का एक ठोस हाथी खरीद लाएं। इसको आप अपने पूजा घर में या घर की तिजोरी में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से आ, आ, और हर दिन दर्शन करने से राहु और केतु के जो बुरे प्रभाव है वो आपकी कुंडली से खत्म हो जाएंगे और आपको करियर में उन्नति भी मिलेगी। दुर्गा सप्तशती, दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से भी Rahu-Ketu के बुरे असर कम हो जाते हैं। दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से न सिर्फ माँ प्रसन्न होती है बल्कि भक्तों को इन दो पापी ग्रहों की बुरी नजर से भी बचाती है। तो ये वो कुछ खास उपाय हैं जिन्हें आप करके अगर आपकी कुंडली में राहु और केतु का जो दोष है अगर वो है तो आप इन उपायों को करके उनसे मुक्ति पा सकते हैं। देखिए, सबसे पहला उपाय मैंने आपको बताया था चंदन का। इसका आप इस्तेमाल नहाने के पानी में करीब तीन महीने तक कर सकते हैं। इससे आपकी कुंडली में जो Rahu-Ketu का जो दोष है वो खत्म हो जाएगा और आपको काफी हद तक आराम मिलेगा। इसके अलावा आप अगर Rahu-Ketu से मुक्ति चाहते हैं तो अपने घर में या पूजा घर में या तिजोरी में चांदी का एक ठोस हाथी खरीद कर लाएं और उसके नियमित तौर पर पूजा करें और दुर्गा सप्तशती का भी पाठ आपको Rahu-Ketu के दोष से बचा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। लाइक और शेयर करना ना भूलें।